नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। बात करेंगे बिहार की राजनीति में लालू प्रसाद यादव के परिवार की। पिछले दिनों जिस तरीके से tejpratap yadav, जो कि लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे हैं और बिहार के पूर्व कैबिनेट मंत्री हैं, अचानक से उनको सीने में दर्द हुआ। हाई ब्लड प्रेशर के चलते उनको निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उसके बाद जिस तरीके से तमाम जो वहां पर बिहार के नेता हैं उनका अस्पताल में तांता लगा, उनका हालचाल जानने के लिए तमाम नेताओं ने वहां पर रुख किया। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव के परिवार में तेज प्रताप को लेकर सन्नाटे का माहौल देखने को मिला। ऐसे में उनकी पत्नी ऐश्वर्या राय ने भी अपने पति के उत्तम स्वास्थ्य की दुआएं मांगी। आपको बता दें कि फिलहाल ऐश्वर्या राय और tejpratap yadav के बीच तलाक का मामला चल रहा है। पटना के सत्र न्यायालय में ये मुकाबला मामला चल रहा है और ऐसे में जिस तरीके से tejpratap yadav को पिछले दिनों पटना के न्यायालय ने फटकार लगाते हुए कहा था कि जब तक निर्णय निर्णायक स्थिति पर यह मुक-, मामला नहीं पहुंच जाता है, जब तक निर्णायक यहां पर कोई फैसला नहीं आ जाता है, तब तक ऐश्वर्या राय को वह तमाम सुविधाएं मुहैया करवाई जानी चाहिए जो कि राबड़ी देवी को मिलती हैं। इस बीच आपको बता दें कि tejpratap yadav की जैसे ही तबीयत खराब होती है, उनकी पत्नी ऐश्वर्या राय मंदिर में पूजा अर्चना के लिए जाती हैं और वहां पर भगवान से उत्तम स्वास्थ्य की कामना करती हुई नजर आती हैं। आपको बता दें कि tejpratap yadav और उनकी पत्नी का शादी के कुछ दिनों के बाद ही झगड़ा हुआ था और उसके बाद दोनों का यहां पर तलाक से संबंधित मामला अभी लंबित है। ऐसे में देखना होगा कि अब tejpratap yadav कितनी जल्द स्वस्थ होकर के बाहर आते हैं। पटना के कंकड़बाग स्थित एक निजी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। विशेषज्ञ डॉक्टरों की एक टीम उनका इलाज कर रही है और कहना यह है कि पहले से उनकी स्थिति में बेहतर सुधार है और आने वाले वक्त में यहां पर tejpratap yadav की स्थिति और भी सामान्य धीरे-धीरे होती हुई नजर आएगी। लोकसभा का चुनाव नजदीक आ चुका है और ऐसे में आरजेडी चाहेगी कि tejpratap yadav जल्द से जल्द स्वस्थ होकर के चुनावी रण में उतरें और tejashwiyadav के साथ मिलकर के बिहार की राजनीति में आरजेडी का खेमा मजबूत करते हुए दिखाई दे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।